अगर आप अपने पार्टनर को समझा समझा के थक गए हो और फिर भी आपका पार्टनर आपको लात मार कर जा रहा है ना, तो मैं आपको सिर्फ यही कहूंगा कि सब कुछ भूल जाओ और इस वीडियो में मैं आपको जो बातें बताऊंगा ना, सिर्फ उसको फॉलो करो और उसके बाद उस इंसान को कुछ भी समझाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, वो इंसान खुद तुम्हारी ओर आएगा, खींचा चला आएगा। लेकिन जो इस वीडियो में मैं आपको बातें बताऊंगा, मैं इस बात के लिए भी श्योर हूं कि हर कोई इंसान इसको फॉलो नहीं कर पाएगा, क्योंकि साइकोलॉजी हमेशा प्रैक्टिकल चीजों पे चलती है। ये सिर्फ ऐसा नहीं होता कि आपको पॉजिटिव सोचना है एंड सब कुछ हो जाएगा। जब मैं लोगों से पर्सनली बात करता हूँ ना, मुझे बहुत अच्छा लगता है जब लोग मुझे कॉल करके बताते हैं कि मतलब मैंने आपकी चीज़ों को फॉलो किया और मुझे रिजल्ट मिला, इसीलिए मेरा ट्रस्ट डेवलप हुआ और पर्सनली मैं आपको पे करके बात कर रहा हूँ। बट मुझे पता है कि बहुत सारे लोग मेरे वीडियो देखते हैं सिर्फ मोटिवेशन के लिए, और उसके बाद कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि जो ट्राई करते हैं, थोड़ा सा किया फिर डर लगता है, उनको लगता है कि दो दिन कम बात की वो तो चला जाएगा, उनसे कुछ नहीं होता, बीच में छोड़ देते हैं। और तीसरे तरह के लोग होते हैं जो एक्चुअल में फॉलो करते हैं। इसलिए जब इन चीज़ों से मैंने काफ़ी लोगों के रिलेशन, इनफैक्ट आप ऐसा फील करोगे कि आपकी लाइफ में जितने भी आपके आसपास लोग हैं वो आपको पहले से कुछ अलग तरह से ट्रीट करने लगेंगे, एक रिस्पेक्ट के साथ आप देखोगे कि वो लोग आपकी तरफ आपको अप्रोच कर रहे हैं। तो चलिए रेडी हो जाए, मैं आपको बता रहा हूं कि आपको करना क्या चाहिए। सबसे पहली चीज कि लोगों को ना जबरदस्ती अपना डिसीजन बदलना पसंद नहीं होता। ओके, कोई इंसान आपको टाइम नहीं दे रहा है, कोई इंसान जो पहले आपके साथ रह रहा था वैसा नहीं रह रहा है, वैसे आपको ट्रीट नहीं कर रहा है, एंड आप वो सारी चीजें चाहते हो, आप चाहते हो कि वो इंसान जैसे पहले आपके साथ बिहेव करता था वैसा ही करे और उसके लिए आप सारी चीजें उनसे मांग रहे हो। तो हो सकता है ये आपका इमोशन है, हो सकता है कि आप हर्ट हो रहे हो, लेकिन जो आप उनके साथ कर रहे हो ना, उनको ये जबरदस्ती लग रही है, समझ रहे हो, उनको फोर्स लग रहा है। मतलब कि सामने वाले इंसान का वो चीज़ करने में इंटरेस्ट डेवलप नहीं हो रहा है, सही गलत बात की चीज़ है, उसका इंटरेस्ट डेवलप नहीं हो रहा है, एंड आप वो चीज़ उनसे चाहते हो कि भाई तू मुझे टाइम दे और उसको बात करने का मन नहीं हो रहा है, तो आपके पॉइंट ऑफ व्यू से अलग चीज़ है, लेकिन उनके लिए ये फोर्स है, उनके लिए ज़बरदस्ती है। अब खुद सोचो कि आपका कोई बहुत ही अच्छा दोस्त है और आप चाहते हो कि वो इंसान आपके घर पे आए चाय पीने के लिए, तो हो सकता है कि आप उनको बहुत ज़्यादा आग्रह करें, आप उनको फोर्स करें कि आओ आओ चाय पीने आओ, लेकिन मान लो कि उस इंसान का मन ही नहीं है आपके साथ चाय पीने के लिए, उसका इंटरेस्ट ही नहीं है आपके घर पे आने के लिए। तो आप अंदर से सोचो, तो आप खुद सोचो कि वो अंदर से वो इंसान कैसा फील कर रहा होगा। अगर आएगा तो वो खुशी खुशी नहीं आएगा, वो जबरदस्ती आ रहा है, मरा हुआ आ रहा है। आपने एक चीज़ ना खास देखी होगी कि जहां पर भी हमें कोई फोर्स करता है, जबरदस्ती हमें वो करवाना चाहता है और हमें वो करना पसंद नहीं होता है ना, तब हम सब ऑलमोस्ट उसका उल्टा करते हैं। मतलब वो इंसान जो चाहता है ना वैसा तो नहीं करेंगे, लेकिन उसका हम उल्टा करेंगे। कोई भी इंसान अपनी खुशी से नहीं करेगा, अगर करेगा तो वो मजबूर होकर करेगा। एक ही तरीका होता है कि आपको ये समझना चाहिए कि भाई सामने वाले इंसान का इंटरेस्ट बने पहले, ये सबसे ज्यादा जरूरी होता है। दूसरी चीज, आपको उस इंसान को ये शो करना पड़ेगा कि आपको उस इंसान की नीड नहीं है किसी भी चीज में। आपको ये शो करना पड़ेगा, उस इंसान को ये फील होना चाहिए कि किसी भी चीज के लिए ना आप उस इंसान के ऊपर डिपेंड नहीं हो। मतलब ऐसा नहीं कि इमोशनली आप डिपेंड हो, वो इंसान बात नहीं करता तो मतलब आप बहुत परेशान लग रहे हो, आप दुखी लग रहे हो, आप खुश नहीं रह पा रहे हो उस इंसान के बिना। मतलब आपकी लाइफ में जो कुछ भी है, आपका काम है, आपकी स्टडी है, आपका रूटीन, उस इंसान को बहुत ही अच्छा और सुलझा हुआ दिखना चाहिए। क्योंकि ऑलमोस्ट टाइम उस पर्सन को भी पता होता है कि अगर आप उनको बहुत प्यार कर रहे हो और आपके साथ सही से बिहेव नहीं कर रहा है तो वो आपसे ये एक्सपेक्ट करता है कि आप उखड़े उखड़े जीने लगो, आप सैड स्टेटस लगाओ, ठीक है, आप दूसरे लोगों को बताओ कि आपके साथ क्या क्या हुआ है, आप ऐसा शो करो कि आप बहुत गम में हो, आप बहुत तकलीफ में हो। लोग आपको ऐसे ट्रीट करके ना आपसे ऐसे एक्सपेक्ट करते हैं, तभी ये चीज़ें ना उनको समझ में आती है। बट आपको ये चीज़ अपने पार्टनर को शो करनी होगी जो पार्टनर आपको इग्नोर कर रहा है, उनको आपको दिखाना होगा कि नहीं, आप मजे से अपनी लाइफ में जो भी आपका काम है, अपने दोस्तों के साथ, अपनी फैमिली के, मतलब ऑलमोस्ट आपकी लाइफ में सब कुछ वैसे ही चल रहा है। उस इंसान को ना आपको ये फील करवाना होगा कि भाई तू मेरी लाइफ का पार्ट है या नहीं है, इससे कुछ भी मेरी लाइफ में बदलता नहीं है। जब आप किसी इंसान को ये फील करवाते हो ना भाई तुम्हारे बिना ना हमारी लाइफ में कुछ कम हो गया, लाइफ का वजन ही चला गया भाई, तब वो इंसान थोड़ा ईगो में आ जाता है और तब कहीं ना कहीं वो इंसान अपने आप को कुछ समझने लगता है और वो ये चीज़ फील करने के लिए आपको और ज़्यादा हार्ड करेगा। बट जब किसी इंसान को आप ये शो करते हो कि तू था, तू है या नहीं है, इन किसी भी वर्ड से कोई मतलब नहीं बनता, लाइफ पहले भी अच्छी थी, अभी भी अच्छी है, तो एक इंसान ना कहीं ना कहीं अपना इंपॉर्टेंस आपके मन में अपनी रिस्पेक्ट को ढूंढता है। उनको लगता है कि उनके लिए कुछ मिसिंग है, उनकी क्यूरियोसिटी बढ़ेगी, उनका इंटरेस्ट बनेगा और इन सारी चीज़ों से पता है क्या होगा, वो इंसान बहुत ज़्यादा आपको ऑब्जर्व करने लगेगा, उस इंसान का अटेंशन आपको मिलने लगेगा। बट आप किसी इंसान के लिए रोते रहते हो, आप किसी इंसान को ये फील करवाते रहते हो कि भाई तुम्हारे बिना हमारी लाइफ अधूरी है, तुम्हारी बहुत इंपॉर्टेंस है, तुम्हारे बिना हमारा कुछ भी सही नहीं चल रहा है, तो वो इंसान यही एक्सपेक्ट करता है और ये सब कुछ देख कर ना उनका ईगो सेटिस्फाइड रहता है और इसके कारण वो आपको ऑब्जर्व ही नहीं करता। क्योंकि अब कोई इंसान आपके लिए तड़प रहा है, रो रहा है, उससे ज़्यादा कोई इंसान आपके लिए कर भी क्या सकता है। तो वो सब कुछ उसको मिल गया, वो सेटिस्फाइड हो गया, आपकी तकलीफ आप जानो, वो अपनी लाइफ में मस्त है। उल्टा आपके रोने से वो तो इरिटेट होगा। तीसरी चीज, आप अपनी लाइफ के गोल को बदलो। सबसे पहली चीज ये समझ लो कि आप अपने दिन में जब तक आप जाग रहे हो, सोते नहीं हो, तब तक मेंटली आप जिस चीज़ के बारे में ज़्यादा सोचते हो ना, जिस चीज़ में आप मेंटली एफर्ट लगा रहे हो ना, वो चीज़ हर दिन आपके लिए इम्पोर्टेंट बनती जाएगी। जहाँ पर भी मेंटल एफर्ट जाएगी ना, उस चीज़ को ताकत मिलती है। मतलब आप अपनी एनर्जी जिस चीज़ के बारे में कुछ करने में या सोचने में जितना टाइम वेस्ट करोगे ना, वो चीज़ आपकी लाइफ में उतनी इम्पोर्टेंट बनती जाएगी। यही रीज़न है कि शायद आपने उस इंसान के बारे में सोचने में या उस इंसान के रिलेटेड बहुत ज़्यादा टाइम और बहुत ज़्यादा मेंटल एफर्ट की है, इसीलिए वो इंसान आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट बन गया है। अब आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप अपनी लाइफ में अच्छे से गोल बनाएं, आपका कोई सपना होना चाहिए, आपका कोई ड्रीम होना चाहिए और ट्राई करना है कि आप मेंटली ज़्यादा से ज़्यादा एफर्ट अपने उस काम को करने के लिए स्पेंड करो। उस टाइम को और उस एफर्ट को अपने ड्रीम के पीछे लगाओ। ज़्यादातर लोगों को ये चीज़ें बाद में समझ में आती है कि आपके सपने, आपके ड्रीम और आपका काम, ज़्यादातर लोग ज़्यादातर लोग आपकी इन चीज़ों से ही आपको जज करते हैं। आपकी इन चीज़ों को देख कर ही वो आपकी वैल्यू करेंगे या वो आपको इग्नोर करेंगे। दोस्तों, जब मैं लोगों से बात करता हूँ तो मुझे कई लोगों ने ये बताया कि पहले हम अपनी लाइफ में सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी किसी इंसान को या रिलेशन को दे रहे थे, लेकिन जैसे ही हमने अपनी लाइफ की प्रायोरिटी को बदला, अपने काम को, अपने ड्रीम को सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट माना और वहाँ पर काम करने लगे, उसके बाद कहीं ना कहीं हम अपनी लाइफ में कहीं तरह से ग्रो हुए। और उसके बाद सिर्फ पार्टनर का नहीं, हमें और भी लोग जो पहले कुछ अलग नज़र से देखते थे, आज वो कुछ अलग तरह से ट्रीट करने लगे। चौथी चीज, आप अपनी लाइफ को ना एक्टिव लाइफ बनाओ और आपके पार्टनर को ये दिखाओ भी कि आप अपनी लाइफ में कितने ज़्यादा एक्टिव हो। मतलब ये होता है कि आपका जो रूटीन होता है, आपके काम के बाद आप बहुत सारी चीज़ें ऐसी है जो आप अब करने लगे हो, जैसे कि जिम करना, योगा करना, स्पोर्ट खेलना, रीडिंग करना, अपनी पर्सनालिटी को और ज़्यादा बेहतर बनाना, सिंगिंग सीखना या डांसिंग सीखना, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हो सकती है जो आपके रूटीन में हो सकती है, लेकिन आप कर नहीं रहे हो। आपको ये चीज़ें करनी चाहिए, आपको ज़रूर से ये चीज़ें करनी चाहिए। इसका ना सबसे पहला फ़ायदा तो ये है कि इससे आपकी लाइफ का कॉन्फिडेंस और हैप्पीनेस बहुत ज़्यादा बढ़ता है। तो ऐसा होने के कारण जब कोई इंसान आपको अपनी लाइफ से इग्नोर भी करेगा ना, तो आपको फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि इन चीज़ों से आपको कॉन्फिडेंस और हैप्पीनेस मिलता है। दूसरी और इससे भी इंपॉर्टेंट चीज़ इसलिए जो आपको ये करना चाहिए कि जब आपका पार्टनर आपको नोटिस करता है कि भाई आपके पास दिन में बहुत कुछ करने के लिए होता है, एंड ऑफकोर्स आप जब ऐसी चीज़ें करते हो तो सोशल मीडिया पे भी डालते हैं, तब आपका पार्टनर ये रियलाइज करता है कि भाई पहले तुम उसको ही टाइम देते थे, अब तुम्हारे पास टाइम ही नहीं है उनको देने के लिए। शायद तुम्हारे पास करने के लिए भी चीज़ें इतनी है कि तुम उनके बारे में सोचते ही नहीं और कहीं ना कहीं तुम उन चीज़ों में ज़्यादा बिजी हो। तुम्हें बिल्कुल भी इस चीज़ का टेंशन नहीं है कि वो इंसान तुम्हारी लाइफ में है नहीं, तुमसे बात कर रहा है, तुम्हें इग्नोर कर रहा है, तुम्हें फ़र्क नहीं पड़ रहा। तुम अपने में मशगूल हो, तुम्हें उसकी नीड ही फील नहीं हो रही है।
तुम उसके बारे में सोचते नहीं, शायद तुम उसे भूल गए। ये सारी चीज़ें जब एक इंसान देखता है ना, तब उनकी क्यूरियोसिटी बढ़ती है, तब उनके अंदर एक इमोशनल जेलेसी क्रिएट होती है, इमोशनल नीड क्रिएट होती है। सेम चीज़ें है, उस टाइम पे वो समझ नहीं रहा था, तभी भी आप उनको बहुत ज़्यादा प्यार देने के लिए तैयार थे, तभी वो समझ नहीं रहा था। लेकिन जैसे ही आप अपनी लाइफ में प्रायोरिटी चेंज करते हो, जैसे आपकी लाइफ एक्टिव लाइफ बन जाती है, जैसे आप शो करते हो उनको कि भाई आपको कोई फर्क नहीं पड़ता, उस इंसान के बिना भी आपकी लाइफ चल रही है, तभी उस इंसान के मन में आपके वही प्यार की नीड क्रिएट होती है। तो ये तरीका होता है, जब आप उनको समझाने जाओगे, जब आप उनके सामने रोओगे, तो वो इंसान नहीं समझेगा। बस अपनी चीज़ों को आपने बदल दिया और ऑटोमेटिकली उस चीज़ की नीड वहां पर क्रिएट हो जाती है। और जितना जल्दी हो सके लाइफ में इस चीज़ को आपको समझना चाहिए। अगर सामने वाले का इंटरेस्ट नहीं है तो आप कितना भी समझाओ उसका मतलब ही नहीं है कि उनके सामने कैसे रहना है, ताकि उनका इंटरेस्ट क्रिएट हो। फिर उसको समझाना नहीं पड़ेगा, वो अपने आप समझ कर ही आएगा। तो दोस्तों, अगर आपके रिलेशन में ज़्यादा प्रॉब्लम है, आप पर्सनली मेरे साथ बात करना चाहते हो या मेरी लिखी हुई ईबुक को डाउनलोड करना चाहते हो, तो उसके लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.